नमस्कार मैं हो यासमी का है कि जो आम जनता का गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा है इस बात का खामियाजा ऐल्याभट की फिल्म सटक 2 को भुगतना पड़ रहा है कुछ दिनों पहले ही ऐल्याभट की फिल्म सटक 2 का ट्रेलर रूलीस किया गया था सडक्टू का ट्रेलर देखकर सुशान सिंग राजपूत के फैंस का गुस्सा भड़किया जिसके बाद से ही आलिया भट की फिल्म के इस ट्रेलर को लोग डिसलाइक कर दे है कुछ समय में ही सडक्टू को एक करोड लोगों ने डिसलाइक कर डाला है सोशल मीडिया पर हो रही इस फजीहत के बीच क्यारके ने भट काम की जम कर खिल्ली उडाई है इतना ही नहीं क्यारके ने तो इस बात का भी अलान कर दिया कि स्वतंतरता दिवस के मौके पर लोगों को भट परिवार से आजादी मिल गई सड़क्टू के ट्रेलर की खिल्ली उडाते हुए क्यारके ने लिखा है लोगों को आज भट परिवार से आजादी मिल गई है इस खुशी में आप सभी लोगों को धेर सारी शुपकामना है सड़क्टू को एक करोड लोगों ने डिसलाइक किया अब ये फिल्म दुनिया में सबसे ज़ादा डिसलाइक पाने वाली फिल्म बन गई है यूट्यूब पर ये एक बड़ा रिकॉर्ड है क्यारके ने भट काम पर निशाना साथते हुए आगे लिखा अब भट परिवार कोई भी फिल्म नहीं बना पाएगा क्योंकि कोई भी इनकी फिल्म को दो रुपे में भी नहीं खरीदेगा इन शानदार लोगों के लिए जोड़दार तालिया गौरतलब है कि महेश भट की फिल्म सडक टू में आलिया भट, पूजा भट, संजेदत और आदित रोय कपूर जैसे स्टार किड्स नजर आने वाले है ये फिल्म जल्द ही डिजनी प्लस हॉट स्टार पर स्ट्रीम होने वाली है लेकिन लोगों की नफरत इस फिल्म के लिए बुरी साबित हो सकती है लोगों की खराब रेटिंग का असर फिल्म पर साफ देखने को मिल रहा है प्राइब झाली ही को मिल थाहिए लिए और वाले है को लोगों की रोगों की अवड़ाएब शेली का असन्राइब सेलब का घिल्म प्लस हॉट